दोस्तों Canon 6D Mark II Canon का एक कैमरा है वीडियो के लिए काफी अच्छा कैमरा है तो इसकी सारी असेसरी और इसका रेव्यू आज इस वीडियो करने जा रहा हूं वीडियो को एंड तक देखीगा वीडियो को लाइक करके शेर कर दीजीगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजीगा यह बैटरियां है इसकी पाउर के लिए यह जो बैटरी है यह फलेस के लिए है अलग से फलेस आता है यह जो है 30 वार्ट का फलेस है उनके लिए बैटरियां है यह cell आते हैं fles के लिए जो camera के उपर यह fles लगता है इसके लिए cell है और fles भी काफ़ी अच्छा है सारा कुछ मिला के कितने पैसे में मुझे मिला है second hand ही लिया है वागे कितने पैसे मिला है कितने पैसे में आपको भी मिल सकता है सारा इसी वीडियो में बताएंगे Cell charging के लिए charger है Charge cell है Charge करें एक बड़ charging के बाद आप 4-5 गंठी आराम से यूज़ कर सकते हैं ये charger Camera की बेटरी चार्ज करने के लिए है साथ में 6D Mark2 तो थोड़ा वेटिड है बट काफी अच्छा है वीडियो के लिए Canon का Camera वैसे भी वीडियो के लिए काफी अच्छा माना जाता है Touchscreen इसके LED है साथ में Zoom भी दिया गया है नीचे Holding के लिए है अब को आसानी से सारा कुछ इस वीडियो में देखने को मिल जाएगा काफी कुछ से इसके साथ में मैं ले के आया हूँ जैसे बैटरियां तीन से चार बैटरियां है फलैस की भी तीन से चार बैटरियां है साथ में फलैस है और जो Camera फलैस है वो भी है उसके चार सहल है बोया का माइक भी है साथ में जो कम से कम 900 से 1000 रुपे काता है वो माईक हमें साथ में मिला है यह देखिए तो इस परकार का यह कैमरा है यह मिल जाता है हमें लगबग 70 से 22 जार रुपे का second hand में अगर आप इसे नया पर्चेज गाना चाहते हैं तो लगबग 1 लाख पलस इसकी जो market value है आप जाके link discussion में है पर्चेज कर भी सकते हैं अगर नया चाहते हैं अगर second hand जाते हैं तो भी नीचे link discussion में दिया गया है आपको second hand भी देखने को मिल जाएगे तो यह था camera का review साथ में bag मिला है वो भी काफी अच्छा है carry करने के लिए specially camera के bag होते हैं वही हमें साथ में देखने को मिला है तो दोस् 60 mark 2 Canon का camera है clarity काफी अच्छी है आगे आने वाली वीडियो सभी इसी के दवार आएंगी यह बोया का माइक है आप बहुत अच्छी वीडियो का आनन्द ले पाएंगे clarity काफी अच्छी होगी तो फिलाल इस वीडियो में दोस्तों इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए दोस्तों जैहिन वंदे मातरम